Hello and welcome back to my channel. बात करने वाले हैं इस वीडियो में ओरिएंट टेक्नोलॉजीज लिमिटेड को लेकर के, और स्टॉक का प्राइस देखोगे तो आज बड़ा इंटरेस्टिंगली अपने प्रीवियस हाई को मतलब आईपीओ का बेस बना करके अच्छा खासा हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, सभी बढ़िया चल रहा है। तो यहाँ से चीजें देखेंगे कि फंडामेंटली स्टॉक कैसा देखने को मिल रहा है, टेक्निकली काफी देख, अच्छा साउंड देखने को मिला है। तो फंडामेंटली किस लेवल तक हम लोग इसको लॉन्ग कर सकते हैं या फिर शॉर्ट कर सकते हैं, यहाँ से क्या पोजीशंस बनती बनती हुई देखने को मिल रही है, फंडामेंटली कंपनी की अच्छी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स क्या है, सारी चीजें वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्वार्टर टू के रिजल्ट कब आने वाले हैं ये भी चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे बढ़ने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। सबसे पहले आई होप आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। चलिए कंपनी का मार्केट कैप देखोगे तो 1514 करोड़ का देखने को मिलता है। स्टॉक का पी देखोगे तो 36.5 का निकल के आता है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयमेंट देखोगे तो 34.34% का काफी अच्छा है। वहीं रिटर्न इक्विटी देखोगे 27% की निकल के आती है, जो कि काफी साउंड है। मतलब 25 20% की इवन ऊपर जो रिटर्न इक्विटी और आरओसी देखोगे तो 20% के ऊपर ही काफी अच्छे माने जाते हैं। ये तो भाई आउटसाइडिंग है। इंडस्ट्री पी देखोगे 39 का है। डेट देखोगे कंपनी पर सिर्फ 11 करोड़ का निकल के आता है। आपकी फ्री कैश फ्लो ही टेन एटीन पॉइंट वन का है, काफी अच्छा है। डेट इक्विटी देखो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स की है, डेट फ्री है कंपनी, और क्या है 11 करोड़ क्या होता है। फेस वैल्यू देखोगे तो दस करोड़ दस रुपए की निकल के आती है, काफी अच्छी है। अब हाई लो की बात करें तो 375 का हाई है जो कि आज ही लगा है, और 247 का लो है जो चलिए टेक्निकल्स में देखेंगे काफी इंटरेस्टिंग है। अब देखिए क्वार्टर के रिजल्ट तो अभी आए नहीं है, काफी अच्छे हैं। 148 करोड़ का कंपनी का सेल्स है, मार्जिन भी देखोगे तो लगभग लगभग 8-9% के है। फ्यूचर में और देखने को ज्यादा मिलेंगे ही नहीं क्योंकि डाटा सेंटर वगैरह से फील्ड से काम करती है, तो हार्डली बढ़ेंगे भी तो 10-12% तक ही बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। नेट प्रॉफिट देखोगे तो काफी अच्छा है, ठीक है, बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। ईपीएस काफी अच्छा है, 2.51 का है। वेल रिजल्ट 11 नवंबर को इसके डिक्लेयर होंगे। बाकी बैलेंस शीट देखोगे तो 139 करोड़ का रिजर्व है, 11 करोड़ की कंपनी की डेट है। वहीं शेयर होल्डिंग पैटर्न 73% तो प्रमोटर्स के पास है, बाकी 3.56% एफआईआई के पास है, डीआई के पास है 1.20%। और अब कंपेयर करने के लिए पुराने क्वार्टर्स तो हम लोगों के पास है नहीं है। ट्रेड्स में क्या है, थोड़ी सी कोई बल्क डील वगैरह होगी तो चलिए अवॉइड करते हैं। अब चलिए सीधे चलते हैं उसको सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे। अब यहाँ से देखोगे तो कंपनी को यहाँ से एक यहाँ पे ओपन हुआ था, काफी अच्छा आईपीओ में लिस्टिंग गेन भी इन लोगों को मिला होगा, काफी अच्छा मिला होगा। तो यहाँ से सीधा तो पहले यहाँ तक गया, फिर यहाँ से देखोगे तो एक थ्रू आउट द एक काफी बेस बनाया और ये जो कैंडल देखने को मिल रही है काफी बढ़िया है, ब्रेकआउट कैंडल है। प्रीवियस हाई को देखोगे तो जो ये वाला हाई लगाया था, यहाँ से देखोगे तो इसको ब्रेक करते हुए फाइनली देखने को अब कैंडल हम लोगों को मिल रही है। तो काफी अच्छा इस लेवल पे स्टॉक लग रहा है। यहाँ पर अगर हम लोग टारगेट को निकालने की कोशिश करते हैं तो टारगेट निकालते हैं, क्या टारगेट वगैरह हम लोगों को आ, देखने को मिल सकते हैं। तो सीधे सीधे इसके बॉटम पे हम लोग मार्क करते हैं और हाई को रखते हैं और वेट एंड वॉच लो, ये रहे हम लोगों का पहला टारगेट। तो चार सौ चालीस रुपए का हम लोगों का पहला, चार सौ पचास रुपए का हम लोगों का पहला टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहा है। इसके ऊपर निकलता है तो फिर हम लोग फर्दर टारगेट के लिए जाएंगे और, और इसी कैंडल को हम लोग ऊपर वापस से रख देंगे। तो चार सौ पचास से अगर हम लोग वापस से ऊपर रखते हैं अगर, तो ये दूसरा टारगेट आ जाएगा और दूसरा टारगेट चार सौ पचास से बढ़कर के पाँच सौ पचास, मतलब अनदर हंड्रेड पॉइंट्स के हम लोग देखने वाले हैं। तो चार सौ पचास हम लोगों का पहला टारगेट रहने वाला है। और स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस काफी छोटा सा है, बहुत छोटा सा है, रिस्क रिवॉर्ड काफी अच्छा है। तीन सौ ग्यारह रुपए के नीचे का स्टॉप लॉस निकल के आएगा, जो कि इसके, इसका ही लो रहने वाला है। तो तीन सौ तेरह रुपए, तो मतलब हार्डली तीन सौ पांच रुपए के आसपास का हम लोग इसमें स्टॉप लॉस देखने वाले हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड काफी फेवरेबल देखने को लग रहा है, टारगेट भी काफी अच्छे हैं, स्टॉक भी काफी फंडामेंटली भी काफी कंपनी अच्छी देखने को लग रही है। तो अप टू डेट सारी चीजें सही हैं, बाकी मार्केट है कुछ भी कहा नहीं जा सकता, सब कुछ अनसर्टेन है, है लेकिन स्टॉक लेवल पे काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि वॉल्यूम्स वगैरह काफी अच्छे, आज एक्युमुलेशन भी काफी स्ट्रॉन्ग देखने को हम लोगों को मिला है। तो ये थे ओरिएंट टेक्नोलॉजीज को लेकर के डिटेल में टेक्नो फंड एनालिसिस। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और किसी भी निवेश से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से और अपने एनालिसिस भी जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो से, तब तक के लिए धन्यवाद।